स्वस्थ निरोगी काया को है पाना तो सिर्फ और सिर्फ आयुर्वेद को है अपनाना। नमस्कार, मैं हूं आपके साथ प्रीति पवार, लेकर हाजिर हूं एक बार फिर से सेहत से जुड़ा आप सभी का पसंदीदा कार्यक्रम swasthvichar, जहां आपको आपके हर असाध्य से असाध्य रोगों के आयुर्वेदिक उपचार बताए जाते हैं। और आप जानते हैं ये उपचार हमें बताते हैं असाध्य रोग निवारक गायत्री सिद्ध पंडित श्री लक्ष्मण दास रतन भारद्वाज जी। तो चलिए मिलकर स्वागत करेंगे गुरुजी का। गुरुजी, आपका बहुत बहुत स्वागत है। नमस्कार।
नमस्कार।
दर्शकों, कोई भी शारीरिक समस्या आपके साथ है, आप इलाज बहुत समय से करा रहे हैं लेकिन आपको इलाज नहीं लग मिल रहा, या फिर आप जहां से दवाइयां ले रहे हैं वो दवाइयां आपको आराम देने की बजाय आपकी हालत और भी ज़्यादा ख़राब हो गई है। डॉक्टर्स के पास गए एक रोग के लिए थे लेकिन इलाज कराते कराते बहुत सी बीमारियां शरीर में प्रवेश कर गई हैं। तो आप एक बार विश्वास के साथ swasthvichar आश्रम आए, क्योंकि यहाँ पर आयुर्वेदिक चिकित्सा पद्धति से इलाज किया जाता है। स्वयं गुरुजी के मार्गदर्शन में दवाइयाँ तैयार की जाती हैं और नाड़ी परीक्षण के बाद ही आपको ये दवाएं दी जाती हैं, क्योंकि गुरुजी जब तक आपका नाड़ी परीक्षण नहीं कर लेते, आपके रोग का कारण नहीं जान लेते, तब तक आपको दवाएं नहीं देते हैं। और फिर जो दवाएं आपको देते हैं, अगर आप उन दवाओं का नियम और परहेज के साथ एक से डेढ़ महीने जो आपका इलाज चलता है इसमें आप सेवन कर लेते हैं तो आप अपने रोग से छुटकारा पा सकते हैं, फिर चाहे वो रोग सालों पुराना हो या फिर कितना भी बड़े से बड़ा रोग क्यों ना हो। किसी भी प्रकार की जानकारी के लिए, संस्थान से जुड़ी या कोई जानकारी आप लेना चाहते हैं तो नंबर आपकी स्क्रीन पर चलाए जा रहे हैं, इन पे आप संपर्क कर सकते हैं। संपर्क करने का समय है सुबह दस बजे से लेकर शाम पाँच बजे के बीच और बुधवार की यहाँ छुट्टी रहती है, इस बात का आप खास ख्याल रखें। तो चलिए कार्यक्रम को आगे बढ़ाते हैं और गुरुजी से जानते हैं अब जुएं पड़ने की समस्या के बारे में। ये एक ऐसी समस्या है जिससे बहुत सी माएँ परेशान हैं, क्योंकि उनके बच्चों के सर में जुएं पड़ जाती हैं और फिर उनके लिए मुसीबत बन जाती है। तो गुरुजी से जानते हैं कि कैसे हम इसका घर बैठे उपचार कर सकते हैं। गुरुजी, जब किसी के सर में जुएं पड़ती हैं तो बाज़ार में बहुत सी दवाइयाँ होती हैं, बहुत सी ऐसे ट्रीटमेंट होती हैं जो माएँ अक्सर अपने बच्चों के लिए अप्लाई करती हैं, लेकिन बावजूद उसके भी उनको आराम नहीं मिल पाता। फिर से वो जो जुएं हैं दस निकलती हैं तो थोड़े टाइम बाद देखती हैं कि सौ हो चुकी होती हैं। तो कैसे वो उपचार करें जिससे उन्हें राहत मिले?
देखिए, जितनी भी दवाइयाँ जुएं मारने की, इसके साइड इफेक्ट ज़्यादा हैं।
जी।
एक तो बाल झड़ने बड़ी जल्दी शुरू हो जाते हैं,
बिल्कुल।
सफ़ेद भी हो जाते हैं, और सबसे ज़्यादा इसका आँखों में फ़र्क पड़ता है। आज जितने भी मेडिकल साइंस में दवाइयाँ बनी हैं आर्टिफिशियल, ये सिर्फ बिजनेस के लिए हैं, किसी रोग की दवाई पूरी नहीं है।
जी।
परंतु swasthvichar एकमात्र आश्रम ऐसा है कि इसमें हर एक रोग, हर एक बीमारी ऐसे समाप्त की जाती है जैसे कूड़े करकट के ढेर को माचिस की तीली जला के समाप्त करती है। जब भी किसी के जुएं पड़ जाएं तो उसको दो चीज़ों पे विशेष ध्यान देना कि एक तो साबुन से बाल नहीं धोने। बाल धोने के लिए आपको चने का बेसन और नींबू के रस में मिला के पहले बालों में अच्छी तरह लगाएं, फिर हल्के गर्म पानी से उसको धोएं। एक तो बाल आपके बड़े अच्छे साफ होंगे और इसका साइड इफेक्ट कोई नहीं पड़ता। उसके बाद जब आपके बाल सूख जाएं धोने के बाद, तो प्याज का रस निकाल करके सरसों के तेल में मिला के उसको अच्छी तरह बालों की जड़ों में रचाएं और कम से कम आधे घंटे तक शरीर की सिर की सरसों के तेल में प्याज के रस की मालिश करें। आपको ऐसे ठंड पड़ेगी जैसे बर्फ रखी हो और जुएं, जुओं के अंडे बिल्कुल समाप्त हो जाएंगे, क्योंकि प्याज की महक जो है जुओं को मारने के लिए और अंडों को समाप्त करने के लिए एक किस्म का अग्निबाण है।
जी।
और उसके बाद बारीक कंघी से आप बालों में कंघी करेंगे तो जितनी जुएं मर चुकी हैं और जो इसके अंडे बालों में थे सब के सब उस कंघी के साथ आ जाएंगे। और जो बार बार सिर में ऐसे हाथ लगाते रहते, ऐसे खुजा करते थे, वो खुजा करने की अब जरूरत नहीं पड़ेगी। जब जू होगी नहीं, काटेगी नहीं, तो खुजा कहाँ से होनी है। और चीनी का प्रयोग बिल्कुल बंद कर दें, आयोडीन नमक बिल्कुल नहीं लेना, सीधा नमक या काला नमक जितना मर्जी खाएं, गुड़ है बिना मसाले का, शक्कर है जितनी मर्जी खाएं, या सेला मिश्री या कुज्जा मिश्री खा लें। और देसी खांड भी आजकल खांड को पीस करके बनाते हैं, वो भी आपको नुकसान करेगी। और खाना हमेशा आप ताज़ा गर्म गर्म खाना खाएं। खाने के साथ भी आप लहसुन प्याज अदरक का रस गर्म पानी में मिला के दो गिलास पीते हैं तो लहसुन प्याज अदरक का जो रस अंदर जाएगा ये भी जुआं पैदा नहीं होने देता,
जी।
क्योंकि आपके खून के अंदर जहाँ पे लहसुन प्याज अदरक की महक है वहाँ पे शरीर में कोई किसी किस्म का कीटाणु रुक ही नहीं सकता, मर जाता है।
जी।
अब जैसे आपने लहसुन, प्याज, अदरक खा लिया और कहीं पे महामारी फैली है, वहाँ आप चले जा रहे हैं, तो वहाँ पे आप खुले मुंह जा सकते हैं, मुंह पे कपड़ा लेने की ज़रूरत नहीं। जो आप सांस छोड़ेंगे उसमें जहाँ तक सांस गया उसमें वायुमंडल के अंदर जो कीटाणु थे वो नष्ट हो गए, आपको प्योर ऑक्सीजन आ गई, आपको कहाँ से रोग आएगा।
जी।
लहसुन, प्याज, अदरक पैर के तलुए से सिर के बाल तक की ऐसे रक्षा करता है जैसे माँ के पेट में बच्चे की रक्षा होती है। हर बीमारी को समाप्त करने के लिए, हर रोग को मुक्ति दिलाने के लिए, आँखों की दृष्टि को बढ़ाने के लिए, पाचन शक्ति को बढ़ाने के लिए और खून के अंदर के इन्फेक्शन को काटने के लिए लहसुन, प्याज, अदरक एक किस्म का अमृत है। मुझे थोड़ी देर के लिए उनसे निराशा होती है जो लहसुन, प्याज, अदरक से नफरत करते हैं और मरे हुए जानवरों की हड्डियों का चूरा खा रहे हैं, कोबरे सांप का जहर पी रहे हैं, केमिकल खा के अपने पेट का सत्यानाश कर रहे हैं। परंतु जो चीज़ हमेशा के लिए जड़ से रोग को काटती है उससे नफरत कर रहे हैं।
जी।
लहसुन, प्याज, अदरक से जो महक आती है इसको दबाने के लिए आपके पास या तो जीरा तो भून करके थोड़ा सा मुंह में डालें, आपको महक नहीं आएगी किसी को भी, या थोड़ा सा देसी गुड़ बिना मसाले का मुंह में डाल लें, दस सेकंड के अंदर जो आपके मुंह से स्मेल आ रही थी वो समाप्त हो जाएगी।
जी।
हम इलाहाबाद से आए हैं और हमारा नाम सरिता वर्मा है। हम बहुत दिनों से अपना इलाज करा रहे थे, बहुत जगह गए सर, लेकिन हमें जो है सफलता नहीं मिली। अंत में मुझे मेरी फ्रेंड ने बताया कि ऐसे ऐसे जो है टीवी पे प्रचार आता है, एक बार यहाँ पे भी ट्राई कर लो, हर जगह कर ली हो और क्या पता ईश्वर तुम्हारी जो है सुन लें। तो मैंने उसकी बात को मानते हुए जो है यहाँ पे आई और बाबा जी को दिखाया। उन्होंने जो है कहा कि आपका मतलब यहाँ पे इलाज हो सकता है। तो मैंने उनके कहने के अनुसार जो है इलाज कराया। करीब छः महीने मुझे लगे हैं दवाई खा के यहाँ का, और अंत में मुझे जो है सफलता मिली, मुझे मेरा बेटा हुआ। अब ये चार साल का हो गया है और ये सब बाबा जी की ही दवाइयों का असर है। और मैं तो यही चाहूँगी कि हर उस औरत को यहाँ पे आना चाहिए जो निराश हो चुकी है और उसको जो है यहाँ ज़रूर सफलता मिलेगी। ईश्वर की यहाँ बहुत बड़ी कृपा है और विश्वास के साथ आएँ और अपनी मनोकामनाओं को पूर्ण करें।
मेरा नाम शशि दुआ है, रोहिणी से आए हैं हम सोलह सेक्टर। मुझे ये दो साल से कमर में बहुत तकलीफ़ थी। मैं जगह जगह हॉस्पिटल गई तीन चार बार और जिन्होंने कहीं बताया मैं वहाँ भी गई थी, पर मुझे हॉस्पिटल से आने के बाद दो दिन रिलीफ मिलता था। मैंने बहुत दवाइयाँ खाई हैं पर मुझे कुछ फ़र्क नज़र नहीं आया। सिर्फ एक दो चार घंटों का आता था दवाई खाने के बाद। लेकिन एक दिन मेरी मदर इल्ला टीवी पे प्रोग्राम देख रही थी इनका, बोले बेटा हम उधर चलते हैं, पर मुझे कुछ लगा नहीं कि उधर जाने से ठीक हो जाऊंगी, पर मैं उनके साथ चल पड़ी। जब यहाँ आई तो उन्होंने मेरी नस वगैरह हाथ से दबा कर देखा तो कह रहे बहुत ज़्यादा तकलीफ़ है। उस टाइम मैं चल भी नहीं पा रही थी, लेकिन उन्होंने मुझे पंद्रह बीस दिन की दवाइयाँ दी, वो मैंने खाई। एक हफ़्ते बाद भी जो है मैं चलना शुरू कर दिया था। लेकिन अब मुझे ऐसा लगता है कि मुझे दवाई खाने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी। और उन्होंने खाना पीना भी सब अब एक हफ़्ते के अंदर शुरू कर दिया है कि आप सब कुछ खा सकते हो।
चल फिर सकते हैं अब।
हाँ, बेल्ट के बिना भी मैं चल लेती हूँ, लेकिन मैं अपनी मर्ज़ी से लगाती हूँ बेल्ट। अब बेल्ट तो मेरी उन्होंने पहले दिन ही बोल दिया था कि इसको लगाने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। मैंने अपनी मर्ज़ी से ही लगाई है दस पंद्रह दिन बेल्ट, जब मैं जीने वगैरह ऊपर चढ़ती हूँ। वैसे ज़रूरत नहीं है अब, हल्की हल्की है वो भी, मतलब ठीक लगता है ऐसे।
तो आपने दवाई, यहाँ की दवाई कितने दिन खाए हैं अभी तक?
यहाँ एक दर्शक जुड़ गए हैं, इनसे बात करते हैं। हेलो,
हेलो।
नमस्कार, नाम बताएं, कहाँ से बात कर रही हैं आप?
नमस्कार, मैं जम्मू से बात कर रही हूँ।
जी सवाल करें, गुरुजी सुन रहे हैं आपको।
हाँ जी। जी गुरुजी नमस्कार। गुरुजी मेरी जो छोटी बहन है, मेरी छोटी बहन है, उसकी उम्र सत्ताईस साल है, पर उसका जो कद है ना वो बढ़ नहीं पा रहा है, तो कोई उपाय बता दीजिए।
नमस्कार बेटा। देखो बेटा, लंबाई बढ़ती है बीस साल तक, उसके बाद लंबाई नहीं बढ़ती। आप किसी गलत फहमी में ना जाएं, पैसा बर्बाद ना करें। हम इंसान की लंबाई सिर्फ बीस साल तक बढ़ती है, उसके बाद नहीं बढ़ती।
गुरुजी यहाँ पर एक और व्हाट्सएप मैसेज ले लेते हैं। ये व्हाट्सएप मैसेज हमें आया है राजू जी का, जो कि रहने वाले हैं जयपुर के। ये लिखते हैं कि गुरुजी मेरे घुटनों में बहुत दर्द रहता है और पेट भी मेरा साफ नहीं रहता।
देखिए, घुटनों में दर्द होने का मुख्य कारण होता है खड़े खड़े खाना, खड़े खड़े पीना। और यदि हम इसके लिए मेडिकल साइंस की दवाइयाँ लेते हैं तो वो थोड़ी देर के लिए सुनगी पैदा करते हैं, रोग नहीं काटते। परंतु swasthvichar एकमात्र आश्रम ऐसा है कि ना तो आपने मुंह से बोलना कि मुझे तकलीफ़ है, और ना ही कोई कागज़ पत्तर लाना है, ना कोई टेस्ट रिपोर्ट लानी है। यहाँ का नियम है कि जिस दिन आना उस दिन रात्रि दस बजे तक खा पी के दातन कूड़ा करके बड़ी इलायची मुंह में रख के चूसते रहना।
सुबह नौ से दस के अंदर अपना नामकरण कराना, दस से बारह में नाड़ी परीक्षण करता हूँ। नाड़ी परीक्षण में पैर के तलुए से सिर के बाल तक की M R I, C T scan, x-ray, ultrasound, E C G, sonography सब कुछ पाँच सेकंड में हो जाती है। उसमें जो भी कमी शरीर के अंदर पाई जाती है दवाइयाँ दी जाती हैं। दवाइयाँ खाने की हैं, दवाइयाँ पीने की हैं, मालिश करने के तेल हैं, आँख में, नाक में, कान में डालने की दवाइयाँ हैं। यदि नियम से दवाई खाते हैं, परहेज करते हैं, तो जिस दिन आश्रम में आएंगे उसी दिन आपको घुटने दर्द में बीस से पच्चीस परसेंट आराम मिल जाएगा। और जो आपका पेट ठीक साफ नहीं होता उसी दिन से पेट भी नॉर्मल साफ होना शुरू हो जाएगा, क्योंकि आपका लीवर पूरा काम नहीं करता और आपकी नाभि भी अपनी जगह पे नहीं है। जब पेट साफ नहीं होता, खून के अंदर गैस रुकती है, जिस मोड़ पे रुकी वही मोड़ जो है भारीपन में आ जाता है, उसमें भयंकर दर्द होते हैं। और इसका उपचार तब तक नहीं होता जब तक यहाँ पे नाड़ी परीक्षण नहीं करते।
जी, नाड़ी परीक्षण बहुत ज़रूरी है क्योंकि गुरुजी यहाँ पर व्यापार नहीं करते हैं। यहाँ पर पहले आपके रोग का कारण जाना जाता है, उसके बाद आपको दवाएं दी जाती हैं। कारण जो पता चलता है वो नाड़ी परीक्षण से पता चलता है। इसके माध्यम से गुरुजी मात्र तीन से पाँच सेकंड में आपको आपके रोग का कारण बताते हैं, कितने साल पुराना है ये भी बताते हैं और साथ ही साथ बताते हैं कि किन गलतियों के कारण आपको आज ये रोग हुआ है। तो अगर आप चाहते हैं अपने रोग का कारण जानकर सही इलाज कराना तो swasthvichar आश्रम में आपका स्वागत है। आश्रम पर आने की सारी जानकारी आपकी टीवी स्क्रीन पर दी जा रही है। यहाँ एक दर्शक जुड़ गए हैं, इनसे बात करते हैं। हेलो,
हेलो।
नमस्कार, नाम बताएं, कहाँ से बात कर रहे हैं आप?
जी नमस्कार, मैं विवेक बात कर रहा हूँ गोंडा जिला से।
सवाल करें, गुरुजी सुन रहे हैं आपको।
गुरुजी प्रणाम। गुरुजी पहले मैं अभी जिम करता था तो अभी जिम बंद कर दिया है, तो मांसपेशियाँ लटक गई हैं थोड़ा, तो उसके लिए कोई इलाज है?
जी।
देखो, मैं नाड़ी वैद्य हूँ, मैं सुनी सुनाई बातों पे दवाइयाँ नहीं बेचता। ये काम होता है मेडिकल साइंस का कि आपने रोग बताया और कहेंगे लो मैं दवाई भेज रहा हूँ, आप इस दवाई को खाओ आराम मिलेगा। वो होती है दवाइयाँ सिर्फ रोग को दबाने के लिए। मैं रोग को जड़ से काटता हूँ, मैं देसी जड़ी बूटियों से इलाज करता हूँ, मैं किसी किस्म का केमिकल नहीं बेचता। आप बुधवार छोड़कर गुरुवार से लेके मंगलवार के बीच में मेरे आश्रम में आइए। जिस दिन आश्रम में आना उस दिन रात्रि दस बजे तक खा पी के दातन कूड़ा करके बड़ी इलायची मुंह में रख के चूसते रहें। सुबह नौ से दस के अंदर अपना नामकरण कराएं। दस से बारह में नाड़ी परीक्षण करूंगा।
नाड़ी परीक्षण में पैर के तलुए से सिर के बाल तक की MRI, CT scan, x-ray, ultrasound, ECG, sonography सब कुछ पाँच सेकंड में हो जाएगी। उसमें जो भी कमी शरीर के अंदर पाई जाएगी दवाइयाँ दी जाएंगी। दवाइयाँ खाने की हैं, दवाइयाँ पीने की हैं, मालिश करने के तेल हैं, आँख में, नाक में, कान में डालने की दवाइयाँ हैं, यानी जो रोग मिलेगा सब दवाइयाँ इकट्ठी चलेंगी। यदि दवाई आप नियम से लेते हैं, परहेज करते हैं और शाम को साढ़े तीन बजे एक्यूप्रेशर करवाते हैं, तो जिस दिन आप आश्रम में आएंगे उसी दिन आपको कम से कम बीस परसेंट आराम तो ज़रूर मिलेगा।
तो अगर आप चाहते हैं जल्द से जल्द रोग मुक्त होना, आप चाहते हैं काम ज़िंदगी जीना, तो swasthvichar आश्रम में आपका स्वागत है। आश्रम पर आने की सारी जानकारी इस वक्त आपकी टीवी स्क्रीन पर दी जा रही है। कोई शंका है आपके मन में, कोई सवाल है, किसी भी प्रकार की जानकारी आप एकत्रित करना चाहते हैं तो नंबर पर कॉल करें जो इस वक्त आपकी टीवी स्क्रीन पर दिए जा रहे हैं। कॉल करने का समय है सुबह दस बजे से लेकर शाम पाँच बजे के बीच। ध्यान रखिएगा बुधवार की यहाँ पर छुट्टी रहती है। अब वक्त है कार्यक्रम को विराम देने का। गुरुजी आप यहाँ आए, लोगों की समस्याओं का समाधान किया, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार। दर्शकों, किसी भी प्रकार की जानकारी के लिए नंबर आपकी टीवी स्क्रीन पर चलाए जा रहे हैं। आप हमारे दोनों यूट्यूब चैनल swasthvichar सेहत की बात और संस्कृति टीवी को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। इसके साथ साथ आप हमारी पुस्तकें भी मंगा सकते हैं। इस वक्त आपकी टीवी स्क्रीन पर जो चार नंबर दिए जा रहे हैं इन पे आप संपर्क करें। इनके माध्यम से आप घर बैठे ये पुस्तकें प्राप्त कर सकते हैं। और बता दूं आपको, इन पुस्तकों में वो सभी नुस्खे होते हैं जो गुरुजी कार्यक्रम के दौरान बताते हैं। सारी पुस्तकें स्वयं गुरुजी द्वारा लिखित है। पुस्तकों को मंगाने के लिए कॉल करें, घर बैठे अपनी पुस्तकें प्राप्त करें। अब इसी के साथ मुझे भी दीजिए अनुमति। नमस्कार।